गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल हमने पढ़ा था क्लासिफिकेशन आज कंटेंट नंबर टू है nomenclature nomenclature जैसे हमने क्लास 11 में पढ़ा था nomenclature means the common name and the IUPAC name of the compound which is formed in a organic chemistry ठीक है? जैसे फॉर एग्जांपल है C S three C H two C H two B R हमें ये पता है कि नंबर ऑफ़ कार्बन है तीन और एक जुड़ा हुआ है उसके साथ ब्रोमीन मतलब प्रोपेन के साथ ब्रोमीन जुड़ा हुआ है मतलब इसका कॉमन नेम हो गया नॉर्मल प्रोपिल ब्रोमाइड। <clears throat> दूसरा एग्जांपल है आइजोप्रोपिल क्लोराइड, क्योंकि आइजो तब होता है बेटा जब कार्बन के दोनों तरफ़ मेथिल ग्रुप जुड़े हों, जैसे कार्बन बीच में उसके नीचे आपका फंक्शनल ग्रुप और उसके दोनों तरफ़ C S three C S three तो isopropyl chloride. नेक्स्ट वन भी simple, isobutyl chloride. Number of carbon one two three four, that means इसका कॉमन नेम हो गया आइजोब्यूटिल क्लोराइड। अब बात करते हैं आईयूपैक नेम की। आईयूपैक नेम आपको पता है इसका होगा वन ब्रोमो प्रोपेन, दूसरे का होगा वन टू क्लोरो प्रोपेन और तीसरे का है one chloro two methyl propane. चलिए इसका अब हम देख लेते हैं एग्जाम्पल। फॉर एग्जाम्पल हम लेते हैं C S three C H two C H two B R. अब इसका आईयूपैक नेम हम सबको पता है कि जिधर फंक्शनल ग्रुप होता है नंबरिंग उधर ही से करते हैं, one two and three. Number of carbon है तीन, ठीक है। और आपको पता है कि जब भी आपका कोई भी हेलोजन होता है तो इसके साथ प्रीफिक्स जोड़ते हैं, सफिक्स नहीं। तो इसका प्रीफिक्स हो जाएगा ब्रोमो, और कितना ब्रोमो, वन पे है bromo, one bromo one two three propane, one bromo हो गया हमारा प्रोपेन। दूसरा एग्जाम्पल है C S three single bond C H single bond C S three और बीच में है सी एल। अब क्योंकि ये बीच में है, नंबरिंग चाहे इधर से करें चाहे इधर से, तो हमें हमेशा पता है कि जब भी होता है तो राइट टू लेफ्ट किया जाता है। One two and three, two के साथ हो गया chloro, two chloro one two three propane, two chloro propane. अब तीसरा एग्जांपल देखते हैं, C S three single bond C H C S three C H two C L. देखा देख रहे हैं फंक्शनल ग्रुप इधर से है तो वन टू थ्री। अब आते हैं <clears throat> सी एल और सी एस थ्री दोनों हैं। अब हम अल्फ़ाबेट भी देखेंगे तो पहले सी आता है तब एम आता है, तो पहले वन क्लोरो टू पर है methyl, one chloro two methyl और वन टू थ्री प्रोपेन। तो ये हो गया हमारा आईयूपीएसी नेम, या हम कह सकते हैं this is the nomenclature. <clears throat> सेम उसी तरीके से हेलो एरीन्स, हेलो एरीन्स की भी ब्रोमोबेंजीन, क्योंकि आपको पता है ortho meta para, ortho meta para, ortho meta para, यही पोजीशन होती है, ortho meta para, ortho meta para. इसी तरीके से साइक्लिक कंपाउंड चलता है और जब हम यहीं पर बीच में ऐसे बना देते हैं तो that is the hybrid structure of bromi, uh, benzene. Okay, same उसी तरीके से देखिए ऑर्थो मेटा, मेटा पर भी डाइब्रोमोबेंजीन है, इसके बाद पैरा पर। अब यहां ध्यान दो, <coughs> एक्सक्यूज मी, ऑर्थोब्रोमोबेंजीन, सॉरी ये पहले है ब्रोमोबेंजीन कॉमन नेम, दूसरे का है मेटा डाई ब्रोमोबेंजीन क्योंकि दो ब्रोम, अ, दो बे-, ब्रो-, ब्रोमीन है, और तीसरा है सिमेट्रिकल ट्राइब्रोमोबेंजीन क्योंकि इस तरीके से ये एक सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर बना रहा है एज अ ट्राइंगल, ऐसे ऐसे और ऐसे, तीनों ही फॉर्म में ये कैसा है, सिमेट्रिकल है। और जब हम इसका आईयूपैक नेम देखते हैं तो ऑर्थो पोजीशन पर जुड़ा हुआ है ब्रोमोबेंजीन और यहां पर है दो, तो वन, तो यहां पे नंबरिंग करेंगे हम one two three, one three, one three dibromobenzene, यहां पर one two three four five, तो one three five tribromobenzene. Is that clear? चलिए अगला देखते हैं कुछ स्ट्रक्चर्स, उनके कॉमन नेम और आईयूपीएसी नेम। <clears throat> जैसे ये C H three, C H two, C H, C L, C H three, इसको कहा जाता है सेकेंडरी ब्यूटिल क्लोराइड और इसका आईयूपीएसी नेम होता है टू क्लोरोब्यूटेन। फॉर एग्जाम्पल देखिए, जैसे हमारा एग्जाम्पल है C H three, C H two, C H, C L, C H three, इस तरीके का हमें एक फॉर्मेशन दिया गया है। अब इसका हमें आईयूपीएसी नेम देखना है <clears throat> तो इसको पहले हम तोड़ेंगे, C H three single bond, C H two single bond C H, अब सी एच के ऊपर C L single bond C H three. अब <clears throat> IUPAC name देखते हैं, जहां से आपका फंक्शनल ग्रुप सबसे नजदीक हो तो वो लेफ्ट से ही है, वन टू थ्री फोर, तो two chloro one two three four, two chloro butane, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सी एच थ्री का whole thrice C, C H two B R. अगला है हमारा सी एच थ्री का whole thrice C B R. अब इसको हम जरा जस्टिफाई करते हैं। अब इस सी को पहले लिखते हैं क्योंकि इसकी बैलेंस सबसे ज़्यादा है। अब इस सी के तीन तरफ जोड़ देते हैं सी एच थ्री क्योंकि होल थ्राइस है, C H three, C H three और सी एच थ्री, और इसके इधर है बी आर, तो ऑब्वियस है कि वन पे ही रहेगा, ठीक है। <clears throat> लेकिन अब हमें लॉन्गेस्ट चेन देखनी है, तो लॉन्गेस्ट चेन के हिसाब से हम देखेंगे वन टू थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे हम जब देखेंगे तो वन टू थ्री, क्योंकि यहाँ से लेते तो वन टू पे जाता, यहाँ से लेना है तो वन टू थ्री पे, तो लॉन्गेस्ट चेन देखेंगे तो इसका हो जाएगा टू ब्रोमो two methyl one two three propane, propane. इसी तरीके से और एग्जांपल्स हैं, C H two double bond C H C L, इसे कहते हैं विनाइल क्लोराइड और इसका नाम होता है क्लोरोएथीन। ये सब एग्जांपल्स देखिएगा आप लोग, जो भी नहीं समझ में आएगा व्हाट्सअप करिएगा, मैं उसका स्ट्रक्चर समझाकर आईयूपीएसी नेम आपको समझा दूंगा। क्लियर? चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। nomenclature के बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है वो है हमारा nature of C X bond. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि जो हमारा सी और एक्स बॉन्ड बनता है उसका नेचर कैसा होता है, ठीक है। <clears throat> तो देखिए, since halogen atoms are more electronegative than carbon, the carbon halogen bond of alkyl halide is polarized. The carbon atom bear a partial positive charge whereas the halogen atoms bear a partial negative charge. ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, मान लीजिए हमारा कोई एग्जांपल है, मान लीजिए C H three C L, तो हमें ये पता है कि सी एच थ्री और सी एल जब भी ये होगा तो कार्बन is, तो कार्बन जो होता है बेटा वो क्लोरीन से लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो ये पूरा का पूरा बॉन्ड जो है वो शिफ्ट किधर होगा, क्लोरीन की तरफ। तो क्लोरीन पर आ जाएगा पार्शियल नेगेटिव और कार्बन पर आ जाएगा पार्शियल पॉजिटिव। और अगर कोई भी कंपाउंड आपका पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव दिखा रहा है तो that means वो क्या हो गया है, पोलराइज्ड। और अगर वो पोलराइज्ड हो गया है तो पोलराइज्ड होने का मतलब है उसमें क्या बन जाएगा, डाईपोल। डाईपोल का मतलब दो पोल बन जाएंगे और डाईपोल बनने की वजह से <clears throat> उनके पास आ जाएगी बॉन्ड लेंथ। बॉन्ड लेंथ आने की वजह से उनमें आ जाएगा डाईपोल मोमेंट, ठीक है। और डाईपोल मोमेंट आने की वजह से इसमें आ जाएगी आपकी बॉन्ड एंथैल्पीज, ठीक है। चलो अब इसको देखने से पहले हम देखते हैं, since the size of the halogen atom increase as we go down the group in the periodic table, fluorine atom is the smallest and the iodine atom is the largest. ठीक है, चलिए यहां पे तो सिर्फ और सिर्फ आपकी थ्योरी लिखी है। अब इस थ्योरी को हम लोग देखते हैं प्रैक्टिकल वेस में कि किस तरीके से फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन जो होता है हमारा वो किस तरीके से हमें बताता है कि उनकी डाइपोल बॉन्ड लेंथ और डाइपोल मोमेंट और बॉन्ड एंथैल्पीज कैसी हैं। चलिए ठीक है, <clears throat> चलिए चलते हैं। पहले हम देखते हैं सी एफ फ्लोरीन होता है, फिर देखते हैं सी सी एल, फिर देखते हैं सी बी आर और लास्ट में देखते हैं सी और आई। ठीक है, चलिए मान लीजिए ये हो गया कार्बन क्या आउटर ऑर्बिट और इधर ही ले लेते हैं फ्लोरीन को। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में बॉन्ड लेंथ होगा। ठीक है, बॉन्ड लेंथ का मतलब होता है बॉन्ड लेंथ जो होती है बेटा आपकी, उसको नापा जाता है इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस से। The distance between two nucleus is known as its bond length, ठीक है। तो ये ऑर्बिट हो गई कार्बन की, ये हो गई फ्लोरीन की, ठीक है। अगले में ये हो गई कार्बन की, और ऑब्वियस है कि क्लोरीन थोड़ा सा बड़ा होगा फ्लोरीन से, तो ये हो गई इसकी, ये हो गया, ये हो गया। इनकी और इनकी बॉन्ड लेंथ में फर्क आया, ऑब्वियस है कि ये बड़ा है ये छोटा है, ठीक है। कार्बन की साइज वही रहेगी, ब्रोमीन की साइज और बड़ी, बॉन्ड लेंथ और लंबी, कार्बन की साइज वही, आयोडीन की साइज और लंबी, तो ऑब्वियस है कि बॉन्ड लेंथ ज्यादा, बॉन्ड लेंथ ज्यादा, ठीक है। अगर हमें लिखना हो कि बॉन्ड लेंथ किसकी सबसे ज्यादा होती है, तो सी एफ, फिर सी सी एल, फिर सी बी आर, फिर सी और आई। हमेशा लिखेंगे सबसे छोटी बॉन्ड लेंथ होती है कार्बन और फ्लोरीन के बॉन्ड की, उसके बाद कार्बन और क्लोरीन की, उसके बाद कार्बन और ब्रोमीन की, और सबसे बड़ी किसकी होती है बॉन्ड लेंथ? कार्बन और आयोडीन की। मतलब बॉन्ड लेंथ सबसे बड़ी किसकी होगी? सी आई की, उससे छोटी सी बी आर की, उससे छोटी सी सी एल की, सबसे छोटी किसकी होगी? कार्बन और फ्लोरीड, फ्लोराइन की, ठीक है। चलिए बॉन्ड लेंथ के बाद अब अगली बात आती है डाइपोल मोमेंट की। अब अगली बात हम करेंगे डाइपोल मोमेंट की, ठीक है। अब जो हमारा डाइपोल मोमेंट होता है वो सीधा-सीधा होता है इलेक्ट्रोनिगेटिव। जो भी ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होगा बेटा, <clears throat> ठीक है, जो भी ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होगा उसका क्यू, मतलब उसकी जो एनर्जी होगी वो क्या होगी, हमेशा ज्यादा होगी, ठीक है। तो डाइपोल निकालने का फॉर्मूला होता है mu is equals to Q into D. Dipole moment is equals to the amount of energy, the amount of energy released into intermolecular distance between nucleus, intermolecular distance between nucleus, ठीक है। तो चलिए बॉन्ड लेंथ देखते हैं। और आपका जो क्यू होता है, जो एनर्जी होती है, वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जिसकी ज्यादा बेटा, उसका क्यू क्या होगा, हमेशा ज्यादा होगा। चलिए तो बात करते हैं, सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है फ्लोरीन, जिसका इलेक्ट्रोनिगेटिविटी होती है 4। इसके बाद आता है आपका क्लोरीन लगभग 3.6, फिर आता है आपका ब्रोमीन लगभग 2.7 और इसके बाद आता है आपका आयोडीन लगभग 2। <clears throat> सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है फ्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन और सबसे कम होता है आपका आयोडीन। ठीक है, तो जो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव उसका क्यू भी सबसे ज्यादा होगा, जो इलेक्ट्रोनिगेटिव बेटा सबसे ज्यादा उसका क्यू भी सबसे ज्यादा। लेकिन यहां पर ध्यान दो, इसका डिस्टेंस क्या है, सबसे कम है। इंटरमॉलिक्यूलर जो इंटरन्यूक्लियर जो डिस्टेंस है बेटा वो सबसे कम है। मतलब अगर इसका डेल्टा क्यू बढ़ रहा है तो डी क्या हो रहा है, घट रहा है। यहां पर डेल्टा क्यू अगर घट रहा है फ्लोरीन से तो डिस्टेंस क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। ठीक है, इसलिए डिस्टेंस को डाइपोल मोमेंट में क्या मान लिया जाता है, लगभग जीरो, क्योंकि वो ज्यादा फर्क नहीं डालता है, क्योंकि इसको नापा जाता है पिकोमीटर से, और पिकोमीटर का मतलब होता है ten to the power minus twelve, जो कि बहुत ही छोटा होता है। इसलिए डिस्टेंस को क्या कर लिया जाता है, लगभग जीरो माना जाता है, क्योंकि डिस्टेंस ज्यादा फर्क नहीं डालता। ठीक है, तो जब हमें डाइपोल मोमेंट के बारे में लिखना होगा तो याद रखिएगा एक एक्सेप्शन है। डाइपोल मोमेंट के हिसाब से जब हम इसकी सीरीज को लिखेंगे तो भले से ही हमारा कार्बन और फ्लोरीन का जो इलेक्ट्रोनिगेटिव फ्लोरीन की ज्यादा है, बट जब बारी आएगी डाइपोल मोमेंट की तो सबसे ज्यादा डाइपोल मोमेंट होता है कार्बन और क्लोरीन के बॉन्ड का, और उसके बाद आता है सी एफ का, उसके बाद आता है सी बी आर का, और उसके बाद आता है सी और आई का। ठीक है, सबसे पहले सी सी एल लिखोगे, फिर सी एफ लिखोगे, सॉरी मैंने ये उल्टा बना दिया, C C L, C F, C F, ठीक है, वो थोड़ा उल्टा बन गया था। सबसे बड़ा सी सी एल का, उसके बाद सी एफ का, फिर सी बी आर का, सबसे कम सी आई का। ठीक है, बात करते हैं अब अगली हम लोग बात करेंगे इंथैल्पी की। इंथैल्पी का मतलब होता है किसी भी बॉन्ड को तोड़ने के लिए जो रिक्वायर्ड एनर्जी चाहिए होती है। ठीक है, तो जैसा कि हमने सबसे पहले ही पढ़ा था, जिसकी बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा उसको तोड़ना सबसे आसान, जिसकी बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा उसको तोड़ना सबसे आसान, और जिसकी बॉन्ड लेंथ सबसे छोटी उसको तोड़ना सबसे ज्यादा टफ होगा। ठीक है, इसलिए जब हम इंथैल्पी में लिखेंगे तो लिखेंगे सी आई, फिर सी बी आर, फिर सी सी एल और आखिरी में सी और एफ। इसको हमेशा क्या करना, बाय हार्ट याद रखना, ठीक है। अगला देखो, सीधा सीधा एग्जांपल देखो, डाइपोल मोमेंट पे आओ बेटा। देखो डाइपोल मोमेंट फ्लोरीन से ज्यादा किसका है? क्लोरीन का। सबसे कम किसका है? आयोडीन का। उसके बाद किसका है? ब्रोमीन का, ठीक है। देखिए क्लोरीन का 1.86 है, फ्लोरीन का 1.84 है, उसके बाद <clears throat> ब्रोमीन का 1.83 है, और सबसे कम किसका है बेटा? सबसे कम है आयोडीन का 1.63, ठीक है। इसको याद करने की जरूरत नहीं है, बट ये चार हैं तो थोड़ा सा डिफरेंशिएशन हमें जानना जरूरी है, ठीक है। अब आ जाते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज पर, मेथड ऑफ प्रिपरेशन। पहला है टॉपिक मेथड ऑफ प्रिपरेशन का फ्रॉम अल्कोहल्स, ठीक है। किसी भी प्राइमरी अल्कोहल्स के साथ जब हम एल्किल हैलाइड, जब हम <clears throat> सॉरी जब हम हाइड्रोजन हैलाइड को लेते हैं और यूज करते हैं ZnCl2 as a catalyst, तो हमें मिलता है haloalkane plus water vapour के फॉर्म में है, ठीक है बेटा, वाटर वेपर के फॉर्म में। जैसे यहां पर हमने लिखा है methyl alcohol in the presence of hydrochloric acid, जब ये रिएक्शन करता है in the presence of ZnCl2 as a catalyst, तो हमें मिलता है CH3Cl means methyl chloride plus water vapour, ठीक है। चलिए अब इसकी जरा हम देख लेते हैं मैकेनिज्म। मैकेनिज्म देखिए, यह है methyl alcohol, ZnCl2 as a catalyst, HCl के साथ जब रिएक्शन करता है तो CH3Cl बनाता है और वाटर वेपर को रिलीज करता है, ठीक है। अब ये जो CH3 है, जो हमारा मेथिल अल्कोहल है, ये टूटता है किसमें? कार्बोकैटायन में और हाइड्रोक्साइड आयन में, ठीक है, कार्बोकैटायन में और हाइड्रोक्साइड आयन में, क्योंकि यहां पर क्या मिल रहा है? Plus I effect, inductive effect, वो भी किसमें है? प्लस आई में। तो ऑब्वियस है कि ये शिफ्ट करेगा किसकी तरफ? OH की तरफ अपने इलेक्ट्रॉन को शिफ्ट करेगा, तो इलेक्ट्रॉन पर क्या आ जाएगा? नेगेटिव, जो कि हाइड्रोक्साइड आयन है, और इस पर आ जाएगा पॉजिटिव कार्बन पर, तो कार्बोकैटायन बना, ठीक है। और HCl, क्योंकि हम HCl को ले रहे हैं तो ऑब्वियस है कि Cl is more electronegative, तो वो पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉन्स को क्या कराएगा? अपनी तरफ शिफ्ट करेगा, ठीक है। तो क्लोरीन पर आ जाएगा पार्शियल नेगेटिव और हाइड्रोजन पर आ जाएगा partial positive. Now the equation is carbocation plus hydroxide ion plus partial hydrogen positive partial negative chloride in the presence of ZnCl2। क्या करेगा ये H मूव करेगा OH की तरफ, क्योंकि ये पॉजिटिव है, ये OH को अप्रोच करेगा क्योंकि वो नेगेटिव है, और वाटर वेपर के फॉर्म में बाहर आ जाएगा, और ये वाटर वेपर के फॉर्म में बाहर चला जाएगा। अगला जो ये नेगेटिव है क्लोरीन, वो तुरंत भागेगा किसकी तरफ? कार्बोकैटायन की तरफ, क्योंकि उसको क्या चाहिए? पॉजिटिव, और वो क्या बना लेगा? CH3Cl, <clears throat> ठीक है। फिर से मैकेनिज्म देखो बेटा, CH3OH था, ZnCl2 as a catalyst था, हमने कैटालिस्ट का यूज किया क्योंकि ये आपका क्या है, ये है हमारा लुईस एसिड, याद रखिएगा ये है हमारा लुईस एसिड। HCl के साथ जब रिएक्शन कराया तो CH3Cl मिला और वाटर वेपर, अ, आपका रिलीज हुआ। CH3OH जो है इसमें CH3 ने प्लस आई इफेक्ट शो किया तो कार्बन पर आ गया पॉजिटिव और OH पर आ गया नेगेटिव, तो ये कार्बोकैटायन बना और ये हाइड्रोक्साइड आयन बना। और HCl हमें पता है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव Cl है, इसलिए H के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ लेके पार्शियल पॉजिटिव पार्शियल नेगेटिव ले आएगा। इसके बाद इक्वेशन में कार्बोकैटायन और हाइड्रोक्साइड आयन एक तरफ प्लस हाइड्रोजन आयन और क्लोराइड आयन एक तरफ, ZnCl2 की प्रेजेंस में as a catalyst CH3Cl और हाइड्रो और वाटर वेपर बनाते हैं, ठीक है। Next is CH3OH plus NaBr plus sulphuric acid. जब भी हम मेथिल अल्कोहल को किसी सॉल्ट के साथ in the presence of dilute sulphuric acid गर्म करते हैं, गर्म करने का मतलब है यहां पर जो, अ, टेम्परेचर होगा वो होगा 360 केल्विन, 360 केल्विन, तो हमारे पास बनाता है हेलोएल्केन या कह सकते हो ethyl bromide plus sodium bisulphate NaHSO4 plus water vapour, ठीक है, वाटर वेपर। अगला देखिए, 3 moles of methyl alcohol plus PCl3 phosphorus trichloride. जब इसको गर्म किया गया तो ये टूटा फास्फोरस एसिड में और मेथिल क्लोराइड के 3 मोल्स में, ठीक है। तो these are the preparation of haloalkanes from the alcohols, ठीक है। हेलोएल्केन्स का प्रिपरेशन किसकी वजह से, किसकी मदद से, अल्कोहल्स की, ठीक है। जो भी क्वेरीज होंगी बेटा आप पूछ सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम फ्रॉम हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन्स की मदद से बनाया जाता है बाय फ्री रेडिकल हैलोजिनेशन और सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ये तो देखकर याद ही आ गया होगा आपको, ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। कार्बन और हाँ, सी एच फोर से C L two, C L two जब तक इस पूरे हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट नहीं कर देता है in the presence of sunlight, तब तक ये फॉर्मेशन होता रहता है और लास्ट में सारे के सारे एच निकलकर कार्बन के साथ सिर्फ और सिर्फ हैलाइड ग्रुप जुड़ा हुआ है C C L four plus H C L, जिसको कहते हैं हम मेथिल टेट्राक्लोराइड, या इसका कॉमन नेम होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड, ठीक है। मैकेनिज्म हम सबको पता है, सी एल टू जो है क्योंकि ये फॉर्मेशन ऑफ फ्री रेडिकल है, C L two in the presence of sunlight homolytic cleavage से टूट जाएगा किसमें, फ्री रेडिकल्स में, और यही फ्री रेडिकल्स जो है वो इस सी एच फोर को में, में भी होमोलिटिक क्लीवेज लाएंगे तो कार्बन का फ्री रेडिकल बनेगा और हाइड्रोजन का फ्री रेडिकल बनेगा, और इन्हीं दोनों के साथ क्लोराइन, क्लोरीन के एक एक फ्री रेडिकल जुड़कर क्या बनाएंगे, Haloalkane plus hydrogen chloride gas, haloalkane plus hydrogen chloride gas, और लास्ट तक हम ये पूरी मैकेनिज्म क्या कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। Is there any problem? Is there any problem? Take the screenshot and send it to the WhatsApp number. I will explain the whole. Okay, rest of the thing I will explain it to you. Okay, now by electrophilic substitution reaction, नाम से ही पता लग रहा है कि जो भी रिएक्शंस होने हैं वो एरीन्स के साथ होने हैं, बेंजीन रिंग के साथ, क्योंकि benzene ring is the best electrophilic, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन रिच होती है, क्योंकि इसके पास तीन पाई बॉन्ड है बेटा, ठीक है, तीन पाई बॉन्ड है, ठीक है। अब पढ़ो यहां से, aryl chlorides and bromides can be easily prepared by electrophilic substitution of arenes with chlorine and bromine respectively in the presence of Lewis acid catalyst like iron or iron chloride, ठीक है। तो यहां पर हमने लिया है C six H five C S three, जो कि आपको पता है टॉल्विन होता है, प्लस सी एल टू। मैंने यहां पर क्लोरीन को अलग अलग लिख दिया है क्योंकि यहां पर मैंने क्लोरीन को as a free radical use कर दिया था। In the presence of F E C L three और डार्क, डार्क का मतलब है ये नाइट रिएक्शन है, इसके लिए सनलाइट की जरूरत नहीं है। अगर सनलाइट की जरूरत होती बेटा तो फिर हमें F E C L three की जरूरत ही ना पड़ती, क्योंकि आपका जो सनलाइट होती है वो एज अ कैटालिस्ट काम करती है, ठीक है। तो सी एस थ्री अपनी उसी जगह पर है, पहला आपका बन जाएगा ऑर्थोक्लोरोटॉल्वीन, क्योंकि पहली जो पोजीशन है वो ऑर्थो है और दूसरी है पैराक्लोरोटॉल्वीन, ठीक है। अब देखिए आप लोग कंफ्यूज होंगे कि Vivek sir ने इसको ऑर्थो मेटा पैरा बताया था, ऑर्थो मेटा पैरा, ठीक है। अब लेकिन एक चीज का ध्यान रखिएगा, सी एस थ्री कोई भी फंक्शनल ग्रुप बेटा जहां पर भी जुड़ जाए बेंजीन रिंग में, उस जगह को हमेशा क्या कहा जाता है, para. Functional group benzene ring के जिस कार्बन के साथ जुड़ेगा, चाहे वो किसी भी पोजीशन पर हो, अगर मैं यहां पर भी जोड़ देता इसको, अगर इस Cl की जगह मैंने सी एस थ्री जोड़ा होता तो ये आपका क्या हो जाता, पैरा, ठीक है बेटा। तो ये हो गया आपका और ये हो गया आपका पैरा, ठीक है। तो पैरा के ठीक नीचे ऑर्थो होता है, तो ortho meta para, ortho meta para, ortho meta para, ortho meta para, ठीक है। देखिए ortho meta para, ortho meta para, ठीक है, ऐसे होता। लेकिन अब यहां देखिए, अब यहां पर पैरा आपका यहां पर आ गया है क्योंकि यहां पर आपका फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है। तो पैरा के ठीक नीचे ortho, ortho meta para, ortho meta para, ठीक वही चीज, ऑर्थो मेटा, सॉरी यह पैरा हो गया आपका सी एस थ्री की वजह से, ठीक है। तो ortho meta para, ortho meta para, तो ये हो गया आपका पैराक्लोरोटॉल्वीन, ये हो गया ऑर्थोक्लोरोटॉल्वीन, ठीक है। अब इसकी मैकेनिज्म देखो, मैकेनिज्म में सी एल टू जो है वो in the presence of F E C L three ferrous trichloride, ठीक है, फेरस ट्राईक्लोराइड, फेरस फेरिक, ये हो गया फेरस ट्राईक्लोराइड, ये फ्री रेडिकल्स में टूटेगा by the help of homolytic cleavage, ठीक है। और फिर ये जो टॉल्वीन है, टॉलवीन का जो ये सी एस थ्री है, इस जगह को हमने बोल दिया है पैरा। अब जहां पर ये आपका फंक्शनल ग्रुप जुड़ गया बेटा, ये हो गया आपका पैरा, और पैरा के ठीक नीचे होता है ऑर्थो, और इसके बाद होता है मेटा, मेटा के फिर बाद होता है पैरा, फिर <clears throat> फिर आपका ऑर्थो, फिर से आपका ये मेटा, ठीक है। जहां भी आपका फंक्शनल ग्रुप बेटा जुड़ जाएगा वो जगह पर हमेशा क्या हो गया, पैरा। वो चाहे इस कार्बन पर हो, इस कार्बन पर हो, जिस कार्बन पर भी जुड़ेगा बेटा वो हमेशा क्या हो जाएगा, पैरा, ठीक है, पैरा हुआ। अब सीएल क्योंकि आपका फ्री रेडिकल में आ गया, ठीक है, तो पहली पोजीशन आपको पता है इलेक्ट्रोफिलिक में हमेशा कहां जुड़ती है, ऑर्थो पे बेटा, और दूसरी हमेशा कहां जुड़ती है, पैरा पर, ठीक है। तो पैरा पर बनने वाला जो कंपाउंड होगा वो हमेशा क्या होगा बेटा, मेजर, हम लोग ने पढ़ा था इलेवेंथ में। और।